हिंदो धर्म में सावन के महीने को बेहर पवित्र महीना माना गया है। प्रकार जोशी बताते हैं कि सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है। इसमें धन बैभाव कई प्रकार की भोले नाथ ऐसे हैं कि कोई भी फल तुरंत दे देते हैं। इसमें जो है शोमबार ब्रत जो हैं कम 21 वर्षा तक करने चाहिए। इसके अत्रिक्ते इतना भी समबाव नहीं है तो कम से कम शोमबार के ब्रत करने चाहिए। शोम्बार जो है शावन के महने से ही प्रारंब ये वरत किये जाते हैं और शोम्बार जो है भगवान भोले शंकर का पिरिवार है वो बोले शंकर को समर्पित है ये बार इंदुबाशरे कहा गया है शोमबार को चंद्रबार या इंदुबाशरे संस्क्रप्त में इसको बूला जाता है शोमबार परत में जो है इसके नियम में यह कि प्राता ब्रह्म मोर्त में उठकर जो है कहीं इसनान शरोबर में या नदी के समीब इसनान करें ये इतना संभाव नहीं है तो घर में ही जो इसनान का जल है उसमें जड़ा गंगा जल मिलाके इसनान करें तदो प्रांत भगवान किशी शिव मंदिर में जाके भगवान भोले नात का सोड़ शोपचार पूजन करें उनको कच्छा दूत गाई का दूत चड़ाएं और जल ज जो इस तरीके से विद्विधान से शोड़ शोपचार क्योंकि क्वारिक अन्याओं के लिए ही नहीं हर किसी के लिए ये बहुत महत्तो पूर्ण है किसी व्यक्ते को धन आदी की शमश्या हो रही है धन नहीं रूक रहा है उसके पार तो इसके लिए भी भोले नात जो हैं तुरंत अफ़ाल देने वाले हैं इनमें हर परकार की उनकी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले होते हैं जैनिताल से तनुश मांडे की रपोर्ट